हेलो गाईज, इसमार डिटल्स में आपका स्वागत है गाईज, आज हम दो मज़ेदार और जासुसी पहलिया सॉल्व करेंगे तो वीडियो को एंड तक ज़रू देखिएगा और आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना तो चलिए, आज की पहली पहली के साथ वीडियो को सुरू करते हैं बीर, इमली और लट्टू मेला में घूमने जाते हैं वो तीनों मेला में काफी एंजोई करते हैं तभी अचानक इमली और बंटी का किटनाफ हो जाता है बीर इससे काफी टेंसन में आ जाता है वा उन दोनों को मेला के हर एक जगा ढूंटता है लेकिन उन दोनों को ढूंड नहीं पाता है फिर बीर इटिल सिंगम को कॉल करके वहां बुला लेता है थोड़ी तिर बाद इटिल सिंगम वहां आता है और बीर से कहता है क्या तुमको किसी पे सक है? तो फिर बीर बताता है मुझे तीन औरतों पर सक है फिर लिटिल सिंगम उन तीनों औरतों के घरों में जाता है और उनसे पूछताज करता है तो पहली औरत कहती है मुझे बच्चों से बहुत प्यार है मेरे घर में खुद दो बच्चे हैं तो मैं और बच्चे का किटनैप करके क्या करूंगी? फिर दूसरी कहती है, मेरे LACK FRACTURE है, तो मैं किटनैप करने के बारे सोच भी ने सकती. और फिर तीसरी कहती है मुझे बच्चों से नफरत है मुझे बच्चों को किटनैप करके अपने घर में रखने का कोई सौक नहीं इन तीनों के बातों को सुनकर लिटल सिंगम समझ जाता है कि किटनैपर कौन है तो गाइस क्या आपको बता चला कि किटनैपर कौन है तो आप अपना अंसर जल्दी से कॉमेंट कीजिए तो गाइज क्या आपको अंसर पता चला नहीं तो ये देखो किटनैपर ये ठेड़ वाली आउरत है अगर आप यहाँ उसके रूम में देखोगे तो उसके रूम में खिलोने रखे हैं जबकि उसने बताया कि उसे बच्चों से नफरत है तो फिर वो खिलोने का क्या करती है इससे पता चलता है कि ये लेड़ी जूट बोल रही है और किटनैप इसी ने किया है तो अब अगली पहली देखते हैं गाइज आपके सामने एक पिच्चर है जिसमें बीर, इमली और बंटी है बस आपको इन तीनों को अच्छे से देखना है और बताना है कि इन में कौन बेसरम है तो चलिए अब इस पहली का अंसर जान लेते हैं गाइज मुझे लगता है इन में बंटी बेसरम है क्यूंकि वो किसी और के कमरे में जहांक रहा है ये तो मेरा अंसर है आपका क्या अंसर है आप अपना अंसर कमेंट कीजिए तो गाइज आज किस वीडियो में इतना ही आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बोगल में बेल आइकन है ना उसे भी द्वा देना ठीक है फिर मैं जा रहूँ बाबाई मिलेंगे न अगली वीडियो में